तो दोस्तों आज है 16 सितंबर 2022, बात करेंगे इस Video पे IT sector की दिग्गज कंपनी इन्फोसिस लिमिटेड के ऊपर। इन्फोसिस लिमिटेड की शेयर के अंदर आज ना केवल गिरावट हुआ बल्कि बहुत इंपॉर्टेंट लेवल चौदह सौ रुपये का लेवल भी ब्रेक करके शेयर काफ़ी नीचे जाके क्लोजिंग दिया तेरह सौ सतहत्तर रुपये पे, ऑलमोस्ट साढ़े तीन से चार परसेंट गिरावट के साथ। अब चौदह सौ रुपये का लेवल एक ऐसा लेवल था जो कि लास्ट कई महीनों से इन्फोसिस लिमिटेड को स्ट्रांगली सपोर्ट किया। फाइनली ये लेवल जब ब्रेक हो चुका है, इन्वेस्टर्स के दिमाग में एक सवाल तो ज़रूर आ रहा होगा कि अभी जब गिरावट शुरू हुआ तो कहाँ तक गिर सकते हैं, जो कि आगे Video में हम जानेंगे। साथ ही साथ ये गिरावट के पीछे क्या रीज़न है वो भी हम डिस्कशन करेंगे इस Video में, तो पूरा Video को अंत तक जरूर देखना। साथ ही साथ दोस्तों एक छोटा सा गुड न्यूज़ भी है कि जो शेयर होल्डर है इन्फोसिस लिमिटेड की, उनको यहाँ पे dividend मिलेगा। तो चलिए अच्छे न्यूज़ से शुरू करते हैं, उसके बाद हम रीज़न के ऊपर चलेंगे, टेक्निकल चार्ट पैटर्न एनालिसिस भी करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हम आ चुके हैं एनएसई की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो जैसे कि आपको मालूम है अभी सितंबर का महीना जैसे ही खत्म होगा सबसे पहले IT sector का रिजल्ट आना शुरू हो जाएगा क्वार्टर टू का। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्फोसिस लिमिटेड ने अपना क्वार्टर टू की रिजल्ट का जो डेट है वो अनाउंसमेंट कर दिया है हाल फिलहाल में, जिसका डेट है थर्टीन ऑफ अक्टूबर 2022। और अच्छी बात यह है कि शेयर होल्डर को, मतलब जो एलिजिबल शेयर होल्डर रहेगा उस टाइम पे, उनको यहाँ पे dividend भी मिलेगा। अगर हम बात करें dividend हिस्ट्री का तो आप देख सकते हो इन्फोसिस लिमिटेड काफ़ी अच्छा खासा dividend देते हैं अपने शेयर होल्डर को। लास्ट टाइम जब दिया था जो कि फाइनल dividend था सोलह रुपये का, लास्ट ईयर जब दिया था हमने देखा था क्वार्टर टू रिजल्ट के साथ पंद्रह रुपये का dividend दिया था। तो इस बार हो सकता है कि बारह से पंद्रह रुपये के आसपास dividend दे सकता है। आपको क्या लगता है डेफिनेटली कमेंट करके जरूर बताना। मुझे लगता है कि पंद्रह रुपये से लेकर सोलह रुपये के आसपास ही देना चाहिए, क्योंकि अगर हम बात करें लॉकडाउन वाला ईयर पे भी दिया था ऑलमोस्ट बारह रुपये, उसके बाद पंद्रह रुपये, तो थोड़ा थोड़ा करके इंक्रीज़ करे dividend. तो ऑब्वियसली कंपनी जैसे जैसे ग्रो करेगा dividend भी थोड़ा बहुत यहाँ पे इंक्रीज होता जाएगा। एनीवे थर्टीन ऑफ अक्टूबर बहुत इंपॉर्टेंट डे होने जा रहा है। चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखना। जैसे ही कंपनी का रिजल्ट आउट होगा dividend नोटिस के साथ तुरंत मैं आपको Video के साथ शेयर कर दूंगा। अब दब अभी दोस्तों हम बात करेंगे आखिर गिरावट के पीछे क्या रीज़न है। तो देखिए यहाँ पे दो तीन इंपॉर्टेंट रीज़न है। सबसे पहला रीज़न तो दोस्तों कुछ टाइम पहले एक बहुत बड़ा कंट्रोवर्सी भी हुआ था कि इन्फोसिस लिमिटेड का जो मैनेजमेंट है जो अपने एम्प्लॉयज़ को एकदम डायरेक्टली आप बोल सकते हो एक तरफा थ्रेटनिंग किया था कि अगर मूनलाइटिंग किया तो उस केस में उनको टर्मिनेट किया जाएगा। और ये दोस्तों बहुत ज़्यादा ट्विटर पे भी वायरल हुआ था ये चीज़, जो कि नोटिस भेजा था एम्प्लॉयज़ को। उसके बाद देखा हमने बहुत कुछ हुआ था, शेयर के अंदर लगातार धीरे धीरे गिरावट हुआ था। अब इसके पीछे क्या रीज़न है, देखिए एम्प्लॉयज़ को मूनलाइटिंग करने से टर्मिनेट तो कर दिया जाएगा, जिस वजह से इन्फोसिस लिमिटेड का जो एट्रिशन रेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। अच्छा, एट्रिशन रेट जिनको नहीं मालूम उनके थोड़ा सा बता के रखना चाहता हूँ। एट्रिशन रेट मतलब कोई भी कंपनीज के अंदर जो ज्वाइन करता है, कोई एम्प्लॉयज़ अगर आते हैं एक साल के अंदर कितना एम्प्लॉयज़ वो कंपनी को छोड़ के जाते हैं, तो उसका जो रेट है वो बढ़ जाएगा, एट्रिशन रेट जिसको कहा जाता है। तो जिस वजह से बेसिकली शेयर होल्डर भी या बड़े प्लेयर्स भी थोड़ा सा घबराए हुए हैं कि इन्फोसिस का इतना ज़्यादा बोल्ड स्टेटमेंट के बाद ऑब्वियसली एट्रिशन रेट बढ़ जाएगा। और कोई भी बड़े कंपनी के लिए दोस्तों एट्रिशन रेट बढ़ जाना बिल्कुल ही अच्छी बात नहीं है। जो एम्प्लॉयज़ है जितने सालों तक कंपनी के साथ जुड़े रहेगा उतना ही कंपनी का ग्रोथ का चांस है। तो ये नेक्स्ट अगर हम बात करें कुछ दिन पहले, मतलब ये न्यूज़ की दो दिन बाद ही हमने देखा था गोल्डमैन सैक्स, जो कि एक बहुत बड़ा ब्रोकरेज कंपनी है ग्लोबली, तो उनके तरफ से इंडिया का जो आईटी सेक्टर कंपनीज है उसके अंदर लगातार डाउनग्रेडेड रेटिंग किया था। ना केवल इन्फोसिस, उसके साथ साथ टीसीएस के अंदर भी देखा था, विप्रो भी देखा था, एचसीएल टेक भी देखा था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इन्फोसिस के अंदर जो पहले बाइंग का रिकमेंडेशन दिया था उसके बाद उसको चेंज करके सेलिंग का रिकमेंडेशन दिया और जो टारगेट प्राइस दिया है बारह सौ चौवालीस रुपये का। आई थिंक देखिए आज की डेट में जहाँ पे शेयर क्लोजिंग दिया यानी तेरह सौ सतहत्तर रुपये के आसपास, इससे काफ़ी लोअर साइड में है टारगेट। तो इन्फोसिस लिमिटेड को इस लेवल तक जाने के लिए काफ़ी गिरावट होना तो ज़रूरी है, बट उसके पीछे स्ट्रॉन्ग रीज़न भी चाहिए। तो इमीडिएट ये लेवल जो यहाँ पे गोल्डमैन सैक्स की तरफ से टारगेट दिया वो लेवल पे इमीडिएट जाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि शेयर ऑलरेडी लास्ट पाँच दिन की बात करें देखिए ऑलरेडी साढ़े दस परसेंट गिर चुका है। तो इन्फोसिस जैसे बड़े कंपनी के शेयर साढ़े दस परसेंट गिरना मतलब कोई मामूली सा बात नहीं है, लाखों करोड़ों का यहाँ पे इन्वेस्टमेंट निकल गया, यहाँ पे आप समझ सकते हो। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ऑलरेडी और एक अपडेट दे देता हूँ कि कुछ टाइम पहले ही इवनिंग पे देखिए नैसडैक ओपन हो चुका है और ओपन होने के साथ साथ नैसडैक के अंदर ऑलमोस्ट दो परसेंट के आसपास यहाँ पे आप देख सकते हो गिरावट हो चुका है। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको इन्फोसिस लिमिटेड एडिया जो कि यूएस के अंदर लिस्टेड है उसका भी अपडेट दे देता हूँ। तो देखिए वहाँ पे भी ऑलमोस्ट साढ़े तीन परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिला। जैसे कि आज इंडियन मार्केट के अंदर भी इन्फोसिस के अंदर गिरावट हुआ, ठीक सेम टू सेम आपको यूएस मार्केट के अंदर भी गिरावट नजर आएगा। अभी टाइम हो रखा है वहाँ पे ऑलमोस्ट सुबह के दस बजे के आसपास, जैसे कि आप देख सकते हो seventeen point one five U S D के आसपास ट्रेड करे इन्फोसिस ऑलमोस्ट साढ़े तीन परसेंट गिरावट के साथ। तो ऑब्वियसली ग्लोबल मार्केट का जो सेंटीमेंट है वो भी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे काम कर रहा है शेयर को नीचे पुल करने के लिए, क्योंकि आखिर का जो इन्फोसिस हो गया या आईटी सेक्टर का जो मेन रेवेन्यू आता है वो आता है कहाँ से, यूएस मार्केट से आता है। ऑब्वियसली हम सभी ने इसके पहले डिस्कशन किया था। तो जिस वजह से बेसिकली इतना ज़्यादा इन्फ्लेशन रेट बढ़ जाना, लगातार रेपो रेट हाइक होना, जो कि अपकमिंग ट्रेडिंग वीक पे भी आपको देखने को मिल सकता है, जिस वजह से आईटी सेक्टर के अंदर काफ़ी दबाव रहेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है ये शेयर में हम बेच के निकल जाए, स्पेशली अगर हम लॉस में है तो। अब चलिए हम बात करेंगे टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर बेस करके अगर शेयर के अंदर फर्दर गिरावट हुआ, नेक्स्ट इसका सपोर्ट लेवल क्या रहेगा और शेयर के लिए आगे अभी रेजिस्टेंस क्या बनेगा। तो चलिए चार्ट पैटर्न के ऊपर हम चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हम आ चुके हैं इन्फोसिस की टेक्निकल चार्ट पैटर्न के ऊपर। शुरू करेंगे, पर उसके पहले एक छोटा सा मैं बात बोलना चाहूँगा ब्रेक लेके कि आपके पास अगर ट्रेडिंग करने के लिए, इन्वेस्ट करने के लिए DIMAT Account नहीं है, आप चाहे तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में अपना DIMAT Account ओपन कर सकते हो, जिसका लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये इन्फोसिस का लास्ट कुछ दिनों का दस पंद्रह दस बारह दिन का चार्ट है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो। कुछ टाइम पहले हमने देखा था इन्फोसिस लिमिटेड जो कि यहाँ पे रिकवर होते होते पंद्रह सौ पचास तक गया था। उसके बाद आया हमारा थर्टीन सितंबर, एकदम से गैप डाउन ओपनिंग। उसके बाद देखिए शेयर के अंदर एकदम शार्प डाउनफॉल, मतलब नो इधर उधर, सीधा सीधा मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। तो देखिए नो इधर उधर, सीधा सीधा देखिए गैप डाउन, एकदम सीधा शार्पली शेयर धर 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 करके नीचे गिर गया। अभी अगर हम बात करें लास्ट तीन महीने के चार्ट पर, तो यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो आर एस आई इंडेक्स है वो आज की रेट पे ओवर सोल्ड जोन के एकदम बॉर्डर लाइन पे खड़ा है। यानी इन्फोसिस की शेयर में दोस्तों अभी बहुत ज़्यादा गिरावट का एक्सपेक्ट नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अगर ये थर्टी क्रॉस करके नीचे आ जाता है, जो कि इसके पहले भी हमने देखने को मिला था जून जुलाई के टाइम पे जब मार्केट गिरा था, स्पेशली आईटी सेक्टर के अंदर जब गिरावट हुआ था, इन्फोसिस का शेयर थर्टी के नीचे पहुंच गया था और वहाँ पे ज़्यादा दिन सस्टेन नहीं किया था। जैसे ही हमें थोड़ा बहुत हमें पॉजिटिव देखने को मिला या यूएस मार्केट के अंदर थोड़ा बहुत पॉजिटिव देखने को मिला, तुरंत हमें पुल बैक देखने को मिला। तो इन्फोसिस के अंदर जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल इसके पहले भी हमने देखने को चौदह सौ रुपये का लेवल जो कि आज फाइनली ब्रेक हो चुका। अब देखिए इसके नीचे अगर हम बात करें जो लेवल्स है उसके लिए मैं आपको दो साल का चार्ट पैटर्न दिखाना चाहूँगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये टू थाउजेंड ट्वेंटी वन का चार्ट पैटर्न, ये ट्वेंटी टू का, मतलब अभी जो चल रहा है। तो इसके पहले अगर हम बात करें तो देखिए एक तो चौदह सौ रुपये का लेवल वो तो हो चुका है, हम सम, अच्छे से समझ गया, बट उसके नीचे जो इंपॉर्टेंट लेवल है जो कि बस कुछ दिन के लिए हमने देखा था, इस पर्टिकुलर लेवल को ऑब्जर्व कीजिए जहाँ पे इन्फोसिस को सपोर्ट दिया था लास्ट ईयर, या आज की नहीं है, यहाँ पे आप देख लीजिए नीचे मई के महीने के, ठीक है, 2021 की मई के टाइम पे, तो वो लेवल था करीब करीब तेरह सौ पचास रुपये का लेवल। यानी एक चीज़ पक्का, इन्फोसिस के अंदर अगर फर्दर गिरावट होता है तो सबसे पहला जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनेगा वो रहेगा तेरह सौ पचास रुपये का लेवल, जो कि इस टाइम पे हमने देखा था मई, अप्रैल मई के टाइम पे लास्ट ईयर सपोर्ट दिया था। अगर ये लेवल ब्रेक होता है तो उस केस में इन्फोसिस काफ़ी नीचे जाने का चांस है, काफ़ी नीचे मतलब बहुत नीचे आप पकड़ लीजिए। मतलब यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो लाइन है, यहाँ पे आप देखिए राइट साइड कॉर्नर पे कौन सा लेवल है, बारह सौ पचास। तो उस केस में जो गोल्डमैन सैच का स्टेटमेंट आया है कि बारह सौ पचास के अंदर आ जाएगा शेयर, बारह सौ चौवालीस का टारगेट दिया, तो वो लेवल भी दोस्तों अचीव होता हुआ कहीं ना कहीं देख सकते हैं। बट उसके लिए कोई बहुत बड़ा यहाँ पे इंपैक्ट आना पड़ेगा यूएस मार्केट के अंदर, स्पेशली कोई बहुत बड़ा क्रैश हो गया, कोई बहुत बड़ा गिरावट हो गया, तो उस केस में जा सकते हैं। फिलहाल मैं आपको बोलूँगा इन्फोसिस के अंदर अभी बाई मत करना। इसके पहले मैं आपको कहा था कि अगर आपको बाई करना है तो इन्फोसिस या तो टीसीएस में कीजिए, तो जो लोग किया था अच्छी बात है, खराब कंपनी नहीं है, होल्ड कीजिए, पेशेंस के साथ होल्ड कीजिए, अभी बाई मत करना। जब इन्फोसिस का शेयर फिर से चौदह सौ रुपये के ऊपर आ जाएगा, वहाँ पे स्टेबल हो जाएगा, तब यहाँ पे आप लॉन्ग टर्म के लिए धीरे धीरे करके बाई कर सकते हो, अच्छी कंपनी है। बाकी दोस्तों खुद एनालाइज करना, प्रॉपर्ली स्टडी करना खुद, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। मिलते हैं नेक्स्ट Video पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको Video के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।